पिछले कई दिनों से गुजरात के सरकारी करमचारी बड़ा व्यग्र प्रदर्शन कर रहे हैं सभी सरकारी करमचारी बहुत दुखी हैं, बहुत गुस्से में हैं और पहली बार देखा गया जिस तरह से सेक्रेटेरियेट का घिराव किया गया जिस तरह से इतनी बड़ी संख्या के अंदर सरकारी करमचारी सडकों के उपर हैं उनकी में डिमांड है, ओल्ड पेंशन स्कीम लागो की जाए मैं उन सब साथियों को आश्वासन देता हूँ, गारंटी देता हूँ कि आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी, तो गुजरात के अंदर हम ओल्ड पेंशन स्कीम लागो करेंगे कल ही पंजाब के सीएम ने ऐलान किया है, कि उन्होंने पंजाब के अंदर ओल्ड पेंशन स्कीम लागो करने की तैयारी करने के लिए ओर्डर दे दिया है तो जैसे पंजाब में अब लागू करने जा रहे हैं, वैसे हम लोग गुजरात में भी ओल्ड पेंशन स्कीम लागू करेंगे मेरी सभी सरकारी करमचारियों से निवेदन हैं, आप अपना संघर्ष जारी रखिए, अगर ये सरकार कर देती है तो ये सरकार कर दे, अगर नहीं करती है तो दो महीने के बाद जब सरकार बदलेगी तो हम करेंगे और सभी किसी भी राज्ये के अंदर चुनाव जिताने में या हराने में, वहां के सरकारी करमचारी बहुत बड़ा रोल अदा करते हैं उनसे मेरा निवेदन है कि ये सरकार भ्रष्टाचारी है, ये सरकार सारे गलत काम करती है, जन विरोधी है, इस सरकार को 27 साल हो गए, अब एहिंकार आ गया इनके अंदर, एक बार इनको हटाना बहुत जरूरी है सारे मिलके, सब लोग मिलके इनको हटाने की तैयारी करें, उस दिशा में काम करें अब अगले दो महीने, छुटी लेनी हो, छुटी लें, सब लोग उस दिशा में काम करें और इस सरकार को हटा के, हम आप लोगों से एक ही मौका मांग रहे हैं ये तो बार-बार आके आपको कहते हैं एक मौका और दे दो हम तो अगली बार आएंगे तो आपसे यही कहेंगे कि अगर अच्छा काम किया है तो जी हमें दूबारा लाना न मत लाना तो एक मौका आप लोगों से मांग रहे हैं सभी सरकारी करमचारियों से निवेदन है कि सब लोग लग जाएं प्रचार करने के लिए अंदर खाने प्रचार करें क्योंकि खुलके सरकारी करमचारी प्रचार नहीं कर सकते लेकिन अंदर खाने प्रचार करें सोशल मीडिया पे प्रचार करें by word of mouth परचार करें ज्यादा से ज्यादा परचार करें एक और चीज़ बड़ी इंट्रेस्टिंग देखने को मिल रही है ये दोनों पार्टियां हमारे खिलाफ इकठी हो गई है ये दोनों पार्टियां खूब मेरे को गालियां देती है केजरीवाल कमीना है, केजरीवाल जूटा है, केजरीवाल आतंकवादी है केजरीवाल ये है, केजरीवाल दोनों की भाशा भी एक है दोनों के शब्द भी एक है दोनों पार्टियां मिलके मेरे को गालियां दे रही है मेरा कसूर क्या है मैं कहता हूं कि हम गुजरात के लोगों की महंगाई दूर करेंगे ये कहते हैं कि इजरी वाल कमीना है ये पार्टियां नहीं चाहती कि गुजरात के लोगों की महंगाई दूर हो मैंने कहा कि हम गुजरात के लोगों की बिजली मुफ्त कर देंगे ये दोनों पार्टियां मिलके मेरे को गाली देती है ये नहीं चाहती कि गुजरात के लोगों के बिजली मुफ्तो मैंने कहा कि हम गुजरात के सरकारी स्कूल बहुत शांदार कर देंगे जैसे दिल्ली में की है ये दोनों पार्टियां मिलके मेरे पर अटेक करती है यह नहीं चाहती कि गुजरात के स्कूल अच्छे हूं गुजरात के स्पताल अच्छे हूं मेरे यही तो कसूर है कि हम गुजरात के लोगों की भलाई की बात कर रहे हैं और यह दोनों पार्टियां मिलके खुब जबर्रस तरीके से हमारा विरोध कर रही है और अब देखना आने वाले दुनों में ये लोग खुब बड़े बड़े अपने राष्ट्रिय स्थर पे खुब बड़े बड़े नेता उतारेंगे सारे आके मेरे को गालियां देंगे केजरी वाल चोर है, केजरी वाल भृष्टाचारी है, केजरी वाल कमीना है, केजरी वाल ये है, केजरी वाल वाल और मेरा कसूर केवल इतना है कि मैं गुजरात के लोगों के भले की बात कर रहा हूँ आज गुजरात में एक सार्मी वाले प्रदर्शन कर रहे है forest guard production कर रहा है, वी वीडियो देखा जिसमें खाकी वर्दी वाले, खाकी वर्दी वालों के खिलाफ लड़ रहा है यह अच्छी बात नहीं है forest guard production कर रहा है, national health mission के workers प्रदरशन कर रहा है LRD waiting वाले प्रदरशन कर रहा है VC प्रदर्शन कर रहे हैं गाउं गाउं से VC IMA Teachers प्रदर्शन कर रहे हैं किसान प्रदर्शन कर रहे हैं ऐसे लगता है जैसे सारा गुजरात सड़कों के उपर है इन सभी साथियों से इन सभी दोस्तों से भाईयों बेहनों से मैं निवेदन करना चाहता हूँ, उनको आश्वासन देना चाहता हूँ, आपके जितने भी मुद्धे हैं, जैसे ही आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगे, हम आपके सारे मुद्धों को समधान करेंगे, आपका कोई प्रश्न है तो, दो तिन प्रश्न ले लेते हैं मैं उन सारे बिरोक्रेट्स को कहना चाहता हूँ, कि उन्होंने कभी भी इनके मुद्धे नहीं उठाए, उन्होंने कभी भी गुजरात में जो इतना भरश्टाचार हो रहा है, उसका मुद्धा नहीं उठाया, जो लोग प्रदर्शन कर रहे हैं, कभी भी उनके मुद्धे न मैं इन सभी बिरोक्रेट्स को कहूंगा कि एक बर लिखें कि वो ओल्ड पेंशन स्कीम लागू की जाए जितने ये फॉरेस्ट गार्ड, एक्सार्मी आफिसर, एनेचेम, हेल्थ वर्कर्स ये भी इस देश के नागरिक हैं इनको भी अपना जनतांत्री का धिकार है अपना वो नहीं कोई दबाने की किसी कोई कोशिश नहीं की जारी और जो भी हुआ वो। बहुत दुखदाई है, बहुत पेंफिल है और जो दोशी हैं उनको गिरफतार कर लिया गया उन्होंने सक सक सख सजाद लवाई जाएगी मैं आपको एशोड करता हूँ सबी लोग सियासत करते हैं पर ऐसे मुद्दों पर सियासत नहीं होनी चाहिए अगर किसी ने भी गड़बड की और इसको सजा दीजिए मेरे को बीजेपी के उपर बहुत दया आती है उनसे निकम्मी पार्टी मैंने अपनी जिंदिगी में नहीं देखी CBI उनके पास है, ED उनके पास है, income tax उनके पास है, पुलिस उनके पास है उसके बावजूद वो रोज press conference करके कुछ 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 इसने ये कर दिया उसने वो कर दिया जिंदिगी में कभी केंदर में हमारी सरकार बनी तो हम दोशियों को जेल भेजेंगे, प्रेस कॉन्फरेंस नहीं करेंगे इसके ये मतलब है कि उनसे काम नहीं हो रहा उनसे काम नहीं हो रहा नोटंकी कर रहे हैं, सुबह से शाम तक बैठके नोटंकी करते हैं अरे किसी ने गलत काम किया पकड़ के जेल भेजो दोशियों को हमारे उपर इन्होंने 179 केस किये, 169 केसे इन्होंने हमारे उपर किये, 135 में बरी होगा 34 पेंडिंग है आप किसी और को भी नमस्कार सूर ऐसा बन गया है कि भारती जनता पार्टी को बहुत जबरदस्त तकलीफ होने वाली है कहते थे कि इनकी 66 सीट ऐसी है अर्बन एरियाज में जहां बीजेपी कभी नहीं हरी है ऐसा कहा जाता था इस बार उन 66 सीट पे भी आप देखना काफी तकलीफ इनको उने वाली है वो सारी सीट नहीं जीत रहे वो लोग तो जाहिर तोर पे ये लोग मेरे खिलाफ नारे तो लगवाएंगे घर थोड़ी बैठेंगे 30-40 आदमी भेजके नारे लगवा के कहते हैं कि दूसरी चीज एक बड़ी इंट्रेस्टिंग है जब भी राहूल गांदी जी गुजरात आए इन्होंने उनके सामने नारे नहीं लगाए बीजेपी वाले भी कॉंग्रेस वाले भी केजरी वाले के खिलाफ दोनों मिलके नारे लगाते हैं दोनों कट्टे हो गएं दोनों मुझे गाली देते हैं दोनों मेरे पीछे पड़े वाएं आपका दूसरा प्रश्न है ये लोग कहते हैं कि गुजरात के लोगों को फ्री नहीं मिलना चाहिए ये इसलिए कह रहे हैं क्योंकि उनकों ये लग रहा है कि ये जो सारा लूट के पैसा स्विस बैंकों में ले जाते हैं ये सारा लूट के पैसा अपने घर भरते हैं अगर इमांदार राजनीती हो गई अगर जनता को फ्री सुविधाएं मिलने लग गई तो इनके लूटने के लिए पैसा नहीं बचेगा अभी तक इस देश में लूट की राजनीती चल रही थी जितनी सरकारे थी जितने नेता थे ये mostly जो हैं वो लूटते थे सरकारों सरकारों को लूटते थे ये लोग और सारा पैसा स्विस बैंकों में ले जाते थे सारा लूट रही पहली बार इस देश के अंदर पहली बार आम आदमी पार्टी ने इमांदार राजनीती की शुरुवात की है हम इमांदारी से काम करते हैं पैसा बचाते हैं ब्रश्टाचार रोकते हैं रिश्वत नहीं लेते हैं उसे सरकार में खूप पैसा बचता है, उसे हम जंता को फ्री बिजली देते हैं, फ्री शिक्षा देते हैं, फ्री ऐस्पताल देते हैं, फ्री दवाइयां देते हैं. अब ये लोग इसका विरोध इसलिए कर रहा है कि अगर इनको फ्री देना पड़ गया, तो इनका लूटने का पैसा हो जाएगा तो एक चीज गाठ बांद लो जो आदमी कहे कि फ्री सुविधाएं नहीं मिलनी चाहिए समझ लेना उस आदमी की नियत में खोट है केज़रिवाल जी जैसे एरपोर्ट पे आपका स्वागत मोदी के नारे के साथ हुआ पिछले छे महीने में मान साब ने जो काम किये हैं पंजाब में 75 साल में किसी सरकार ने नहीं किये पिछले छे महीने में जितनी कटर इमानदारी आज 75 साल के बाद पंजाब को एक कटर इमानदार और महेंती सीम मिलाए छे महीने में उन्होंने सो महला क्लिनिक बना दिये पंजाब के लोगों की बिजली मुफ्त कर दी सत्रा हजार नई नौकरिया निकाल दी आठ हजार करम टीचर पक्के कर दी इतने सारे काम भगवन्त माननी किये है कि इनके जो विरोधी हैं उनको उनके कामों में कुछ कमी दिखाई नहीं देती तो अब कीचर भेंकते हैं कि मान साब ने सब जूट है, सब बक्वास है मैं वो बिचारा आदमी लगा हुआ है पंजाब के विकास के लिए उसको रोकना चाहते हैं सारे विरोधी मिलके जनता देख रही है जनता उनके काम से बहुत खुश है मैं उनसे ये पूछना चाहता हूं सारे विरोधीयों से अगर भगवन्त मान छे महीने में बिजली मुफ्त कर सकते थे तो इन दूसरी पार्टियों के सरकारों ने 75 साल में बिजली मुफ्त क्यों नहीं करी ये सारा पैसा लेके कहां चले गए पंजाब का पैसा किस ने खाया Sir, अब ममता बैनर जी शोविंग आप सब्सपोट तोर्स BJP Do you have a statement on that? I'm here sir उनको पूछिये मैं कैसे उसका जवाब दे सकता हूँ Sir, when you were welcomed on the airport Modi ji के नारे से Do you think that BJP is taking you as the new Modi? Do you see that incident in that perspective? I will not say मेरे को राजनीती नहीं आती ये मेरी कमजोरी है मेरे को जनता का काम करना आता है मेरे से बिजली मुफ्त करवालो मेरे से स्कूल बनवालो मेरे से अस्पिताल मैं गुजरात में आके पिछले छे महीने से एक साल से जब से मैं गुजरात आरो मैं क्या कह रहा हूँ मैं आपके विजली 24 घंटे कर दूँगा मैं आपके फसलों के अच्छे दाम दूँगा मैं आपको महेंगाई दूर कर दूंगा मैं आपके बच्चों को रोजगार दूंगा आपके लिए च्छे स्कूल बनाऊंगा ये पार्टियां करके जेल भेजेंगे जो निर्दोश है उसको बिल्कुल निकरेंगे जो आज सिस्टम है दारूबंदी का सिस्टम है नशाबंदी का सिस्टम है उसको लागू रखा जाएगा लेकिन उसको लागू किया जाएगा अभी जो इलीगल तरीके से अभी सारा धंदा इनी का है सब जानते हैं दस पंदरा हजार करोड रुपए का धंदा इनी लोगों का है, इनी के लोग करते हैं, सारा प्रॉफिट इनी को जाता है, ये नहीं करें हैं, हम अपनी पार्टी दारू बेच के नहीं चलाते हैं, ये लोग चलाते हैं, हम अपनी पार्टी मानदारी के पैसों से चलाते हैं, अज्वरा प्रोग्राम फेया, एक बार्णा वा में, अजियरा पर्णा पड़ि데ए जा समय होने बार्णा प्रोग्राम होना था, तेरा जगए हमें बदलनी पड़ी पिछले तीन दिन में, थर्टीन फ्लेसे इसमया, यहाँ पे हमने फिक्स किया, उसको फोन करके थमकाया, इन लोगों ने यहां फिक्स किया उसको फोन करके दमकाया कि केजरिवाल का प्रोग्रम नहीं होने देना आम आदमी पार्टी का प्रोग्रम यह जनतंतर के लिए सही नहीं है हम लोग एक दूसरे के दुश्मन थोड़ी है हम पक्ष और विपक्ष है इस तरह से हमें एक दूसरे यह गुंड़ागर्दी है और इसी वज़े से आज गुजरात की जनता इन लोगों की गुंड़ागर्दी से परेशान है यह केवल मेरे साथ नहीं किया है मैं तो छोटा आदमी हो तो भुगत लूँगा गुजरात की जनता इनकी गुंड़ागर्दी से परेशान है गुजरात की जनता के साथ यह रोज गुंड़ागर्दी करते है Thank you